आज हमने corn का ये नाश्ता बनाया है। corn का नाश्ता बहुत तरह का आपने खाया होगा। आइए एक बार आप मेरे तरीके से इस तरह से नाश्ता बना करके खाएं, बहुत ही टेस्टी लगता है। देखिए देखने में कितना शानदार लग रहा है, यकीन मानिए खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने ये दो मकई ले लिया है, इसका अच्छा से हमने छिलका छील करके और उसका जो रेशा होता है वो हमने अच्छे से हटा दिया है। आप लोग भी इसको अच्छे से हटा दें। उसके बाद जब रेशा बढ़िया से हट जाए तो थोड़ा किच्चा टाइप का लेना है, जुआया हुआ बिल्कुल न ले, हल्का उसमें दूध रहना चाहिए, उस टाइप का देख देख करके ले लें। उसके बाद कुकर में एक सीटी लगा करके पानी डाल करके इसको हमने उबाल लिया है। उबाल करके उसके बाद गोल गोल स्लाइस में आप इसको काट लें। ये देखिए हमने इसको स्लाइस में काट लिया। आप चाहे तो पतला स्लाइस में भी काट सकते हैं, मैंने थोड़ा मोटा ही काटा है। इसको एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लें। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये corn का आपको नाश्ता कैसा लगा। और साथ ही मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बॉल में ट्रांसफ़र करने के बाद उबालने के टाइम में मैंने थोड़ा सा नमक डाला था, इसलिए ज़्यादा नमक नहीं डालना है। मैंने दो चुटकी के करीब इसमें नमक डाला है। नमक डालने के बाद इसमें कम से कम चार चम्मच के करीब टमाटो केचप डालेंगे। पहले आप दो चम्मच के करीब अंदाज से ही डाल दें, और नहीं तो नाप करके भी डाल सकते हैं। इसको अच्छे से हाथ से ना मिला ले, थोड़ा सा और डाल दें। अगर आपको ज़्यादा ज़रूरत है तो और थोड़ा ज़्यादा आप डाल सकते हैं, नहीं तो तीन से चार चम्मच ज़्यादा बहुत ज़्यादा होता है। सबको अच्छे से मिलाने के बाद इसमें आधा चम्मच के करीब जो है ना Kashmiri lal mirch powder डाल दें। डालने के बाद इसको भी अच्छे से मिला दें। ये हमने कलर के लिए डाला है। उसका देखिए सभी को हमने मिला दिया। मिलाने के बाद गैस पर एक फ्राई पैन चढ़ा दें, उसमें बटर का एक cube डाल दें। cube डालने के बाद वो जब पिघल जाए उसके बाद एक एक करके हम जो है ना मकई का ये जो स्लाइस हमने बना करके रखा था, कोट करके रखा है, टमाटो केचप, नमक और Kashmiri lal mirch डाल करके इसको एक एक करके उसमें डाल दें। ये टेस्टी के साथ साथ बहुत ही हेल्दी होता है मकई, आप इसको ज़रूर बना करके खाएं। मेरे चैनल पर corn का आमलेट भी बना करके इसमें वीडियो दिया हुआ है, आप चाहे तो उसको भी देख सकते हैं। इसको मीडियम हाई फ्लेम में दो मिनट तक सेकना है एक तरफ से, क्योंकि पहले ही मैंने इसको उबाल लिया था तो ये कुक हो ही चुका है, लेकिन हल्का बटर में इसको सेकने से और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। इसको सभी को पलट दें, पलट करके फिर दूसरी तरफ से भी मीडियम हाई फ्लेम में दो मिनट तक इसको फिर से सेक लें। ये देखिए दो मिनट तक ये सेका हुआ चला गया है। इसके बाद गैस को हम बंद कर देंगे। गर्मा गर्म ही इसको सर्व करें तभी ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। एक एक करके इसको जो है ना एक प्लेट में निकाल लें।
बड़े बच्चे सभी को बहुत ही पसंद करते हैं तो आप मेरे तरीके से ये corn का नाश्ता बना करके ज़रूर खाएं। बहुत ही टेस्टी लगता है, साथ ही सेहत से बहुत ही भरपूर है। इसके ऊपर से थोड़ा सा टमाटो केचप डाल दें और आराम से खा सकते हैं। आप सभी को मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।